स्वागत करता हूं मेरा यूट्यूब चैनल पर दोस्तों जैसे कि मैं आप लोग को बताया था कि कुछ महिनों तक मैं आप लोग के लिए वीडियो बनाऊंगा डिपेंडिंग ओन एनी सिंगल इंडिकेटर और या एनी सिंगल स्ट्राटेजी इससे पहले मैं आप लोग के लिए व्याईपी स्ट्राटेजी बनाया आप लोग जानते ही हो कि व्याईपी स्ट्राटेजी जो होते हैं वो सिंगल सिंपल कुछ स्ट्राटेजी को साथ में मिल राके बनाया जाता है और यह बनाया जाता है कि आपको double, triple और ज्यादा confirmation मिले क्योंकि आप बहुत ज्यादा पैसा invest कर रहे हो आपके trading पे और यह सब VIP strategies इसलिए बनाया जाता है कि you have a lot of potential, you have a lot of opportunities to make money ठीक है यह रहा एक simple explanation कि क्यों मैं VIP strategies आप लोग के लिए बना रहा था लेकिन अब ही मैं आप लोग को यह बताना चाहता हूं कि जब से मैंने अपना telegram signal trading group बनाया है बहुत सारे VIP traders भी है वहाँ पे बहुत सारे normal traders भी है वहाँ पे जो कि मेरे जैसे है स्टार्ट किये हैं सिखना चाहते हैं तो मेरा यह मानना है और मैंने यह निरनाई लिया कि उन लोग के लिए मैं basic strategies बनाऊंगा beginner strategies बोल सकता है basic indicators यूज करके बनाऊंगा कि आप लोगों को यह सब strategy depth में पता चले कि कैसे यूज हो रहा है यह strategy कैसे आपको यूज करना है क्या क्या modifications आप कर सकते हो यह strategies में कि आप लोगों को फाइदा हो कि आप लोग आगे जाके जब आप लोग सोचोगे कि यूज है I know a lot of strategies one by one I have acquired a lot of knowledge about these strategies and now I can and I want to become a V.I.P. trader and I want to make use of the very skillful and very good performing V.I.P. strategies in my trading and earn more and invest more, then you guys will not fill a gap between these VIP strategies usage and the indicators or strategies which are used together to make these VIP strategies. In simple way, I want to make a bridge for basic strategies and VIP strategies. When you want to be a VIP trader, when you like to invest more, then you will not feel like I am using this indicator as a VIP strategy, but I don't know about this indicator specifically. मुझे कुछ पता नहीं. तो यह दोनों चीज के बारे में, यह दोनों चीज को मैंने सोच के यह निरनाय लिया कि मैं आप लोग को आप लोगों के लिए सिम्पल इंडिकेटर्स यूज करके कैसे ट्रेडिंग किया जा सकता है, कैसे लोग को यूज किया जा सकता है, और कैसे आप लोग मॉडिफाई कर सकते हो, इस हिसाब से वीडियो बनाओ कि आप लोगों का जो बेस है, वो बेस स्ट्रॉंग हो जाए, क्योंकि जान लो, तो मैथमेटिक्स जैसा, ट्रेडिंग में भी ऐसा सिंपल रूल है, कि अगर आप बेस स्ट्राटीजी बेस इंडिकेटर्स को बहुत बढ़िया से जानते हो, तो इसी लिए यह बेसिक नॉलेज आप लोगों को होना ज़रूरी है, इसी का मैं प्रयास करता हूँ, तो दोस्तों, आज के इस वीडियो में, मैं आप लोग के लिए पैराबॉलिक इंडिकेटर का यूज करूँगा, मैं बताओंगा कि पैराबॉलिक यूज करके आप लोग कैसे ट्रेड कर सकते हो, और क्या आप लोगो को करना है, तो पहले हम लोग यहाँ पे चले जाएंग यहाँ पे है आप लोग का पैराबॉलिक, यह आ गया पैराबॉलिक का जो इंडिकेटर है, पैराबॉलिक इंडिकेटर का मार्क या डाइग्राम, इस हिसाब से पैराबॉलिक इंडिकेटर आपके चार्ट में दिखेगा, आप लोग देख रहे हो कि मेरा चार्ट बिल्कु कुछ N Cart इसमें सिर्फ इनडेकेटर से दूसरा कोई इनडेकेटर से से कोई要 niñosot नहीं कोई कुछ नहीं लेकिन मैं यहा पर आपडानर को यूज करके लोग को बताऊंगा कि कैसे हम लोग दारित कर सकते हैं कैसे हम लोग determine कर सकते हैं कि chart upward trending है मुझे upward trade open करने या chart downward trending है और मुझे downward trade open करने है तो simple rule है यह देखी यहां से आपको दिख रहा है कि यह जो parabolic dots है यह उपर नीचे से उपर के तरफ जा रहा है यहां से आपको फिर से दिख रहा है कि parabolic dots उपर से नीचे के तरफ आता है इसका मतलब क्या है जब parabolic dots नीचे से उपर के तरफ जाता है इसका मतलब है कि chart is upward trending market में bulls का power ज्यादा है और जब उपर से नीचे के तरफ dots form हो रहा है इसका मतलब है chart downward trending bears का डखल market पे ज्यादा है तो इस हिसाब से आपको trade open करना है जहां पे आपको दिखे कि chart नीचे से उपर के तरफ जा रहा है you can open upward trade जहां पे आपको दिखे कि chart उपर से नीचे के तरफ आ रहा है there you can open downward trade ठीक है तो यह simple rule है बहुत ही simple basic rule है यह आप लोग ध्यान में रखिये और आप लोग इसको use करके बहुत बढ़िया trading कर सकते हैं यह मेरा अनुमान है यहां पे आप लोग देख रहे हो कि chart downward trending है लेकिन थोड़ा flat chart है ठीक है तो यहां पे आप लोग चार्ट चेंज कर लेंगे अपने हिसाब से चार्ट को चेंज करेंगे यहां पे भी आप लोग को दिख रहा है कि chart बहुत नीचे आ चुका है लेकिन फिर भी यहां पे एक downward trend का असंका है यहां पे मैं timing change कर लेता हूं investment change कर लेता हूं और यहां पे देखता हूं कि और कुछ बढ़िया चार्ट मुझे दिख रहा है कि नहीं यहां पे मुझे USD CHF का chart downward trending दिख रहा है और मैं थोड़ा देर वेट करूंगा उसके बाद मैं प्रायास करूंगा यहां पे ट्रेड ओपर करनेगा तो थोड़ा वेट करेंगे क्योंकि यह level के सामने है candle stick और level break करना थोड़ा मुश्किल होता है पहले इसके बारे में मैंने वीडियो बनाया था आप लोग के लिए आप लोग देखे होगे नहीं तो फिर से में लेवल के बारे में भी आप लोग के लिए और एक वीडियो बनाऊंगा फिचर में हो सके कि वो भी आप लोग को थोड़ा help पहुचाए तो दोस्तों यहां पे USD CHF 550 डॉलर का मैंने investment rate टै किया है यहां पे मैंने trade open किया है 550 डॉलर का चार मिनिट का time frame USD CHF 87% का profit और चार्ट यहां पे धक्ट से ऊपर यहां पे यह नहीं बोल सकते हैं कि क्या होगा क्योंकि as you all know market हमेशा राजा होता है और market हमेशा राजा रहेगा चाहिए आप कित्ता भी बड़ा और कित्ता भी बढ़िया trader यह नियम है तो दूसरा चार्ट थोड़ा हम लोग यहां पर देखेंगे GBP USD देख लेते हैं यह पर आपको ट्रेंड का संकेत है USD NOK देखेंगे चार्ट हमेशा बढ़िया रहता है USD NOK का यहां पर भी हम लोग trade open कर सकते हैं मैं यहां पर चार मिनिट का ट्रेंड दो open किया USD NOK डाउनवर्ड ट्रेंड क्यूंकि जो पैराबोलिक लाइन है वो नीचे के तरप है देखेंगे क्या होता है चार मिनिट का टाइम फ्रेम पहला ट्रेड मेरा USD CHM यहां पर आप लोगों को दिख रहा है कि चार्ट अपवर्ड ट्रेंडिंग है और यहां पर हर USD यूरोपे यूजडी चार्ट पे अभी ट्रेंड अपवर्ड है और यहां पर बदल रहा है लेकिन पैराबलिक अभी वी कोई इंडिकेशन हम लोगों को दिया नहीं है तो यहां पर दो मिनिट का एक ट्रेड में ओपन करने का प्रयास करूंगा दो हजार पांसो डॉलर पांसो पचास डॉलर का इंवेस्टमेंट रेट लेकिन थोड़ा वेट करेंगे यहां पर हर बड़ी का कुछ बात नहीं है प्रोटली हम लोग ट्रेड ओपन किये हैं करीब करीब साड़े सोला सो डॉलर का बहुत बड़ा अमाउंट होता है लेकिन हम लोग यहां पर वेट करेंगे देखेंगे एंड रेजल्ट क्या आता है उसके बाद हम लोग डिसीजन लेंगे कि आपला ट्रेड ओपन करना चाहिए या नहीं वान मिनिट फिफ्टी सेकेंड्स का टाइम फ्रेम बचा हुआ है यूएजडी सी एचेफ पे लेकिन गैप थोड़ा ज्यादा है मुझे नहीं लगता कि गैप इतना इजिली कवर होगा लेकिन वेट करेंगे देखेंगे कि क्या आता है नतीजा एक मिनिट का टाइम आता है टाइम फ्रेम बचा हुआ है सेल प्राइस अभी भी है देखते हैं कि क्या होता है यहां पर भी चाट डाउन ओर ट्रेंडिंग हो सकता है कि थोड़ा टाइम का फैक्टर जो है चार मिनिट के जगा में अगर छे मिनिट रखता तो दिसीजन कुड हैव बेटर वान लेकिन फ चार्ट नीचे के तरफ अप लोग देख रहे हो बहुत ही बड़ा लिफ्ट डांवर्ड बहुत ही बड़ा और यह लिफ्ट बहुत ही खतरनाक साबीत हो सकता है बहुत ऐसा टाइम मैंने देखा है मेरे ट्रेडिंग केरियर में दिसीजन के पे अभी भी नजर है थर्टिसिक्स सेकंड बचा हुआ है अगला ट्रेड का भी मैं निरने लूंगा देखेंगे कि यहां पर हम लोग क्या कर सकते तो दोस्तों आप लोग को यह दिखा कि चार्ट कभी हमेसा नीचे के तरब जा नहीं सकता हमेसा उपर के तरब जा नहीं सकता है चार्क कभी-कभा रिट्रेस करता है एक बशाया आका प्र पर यह दिखाया कि चार्ट का मूवमेंट एसा ही होता है आप लोग देख रहे होrabi यह यूस्डए नोके का पहला प्रॉफिट यह यूस्डए नोके का दूसरा प्रॉफिट तो करीब करीब हम लोग आठ सो चालीस आठ सो नो सो कुछ डॉलर अम लोगों यहां पर कमाया लेकिन जो में इंकम है वह पहला लॉस के बाद हम लोगों का कुछ चार सो डॉलर का में इंकम है इसमें तो अभी देखेंगे कि हम लोग दूसरा ट्रेट कहां पर उपन कर सकते हैं और क्या टाइम फ्रेम पर और क्या चार्ट पर उपन कर सकते हैं थोड़ा वेट करेंगे यूएसडी सी एचेफ पर थोड़ा चले जाएंगे यूएसडी सी एचेफ नीचे दिखा रहा है फिर से उपर यूएसडी इनो के पर मुझे अभी भी भरोसा है दो मिनिट का ट्रेड हम लोग यहां पर उपन कर सकते हैं मैं थोड़ा देख लूँगा ठीक है इंवेस्मेंट यहां पर कम कर देते हैं बहुत ही स्टिफ डिक्लाइन हो रहा है मतलब बहुत ज्यादा उपर यह जाएगा यह चार्ट को हम लोग फिलहाल के लिए रहने देते हैं GBP-USD पर देखते हैं GBP-USD बहुत उपर है USD-NOT पर फिर से तो पेराबलिक इंडिकेटर का हम लोग यूज कर रहे हैं फिर से अभी भी पेराबलिक इंडिकेटर इंडिकेशन दे रहा है कि चार्ट डाउनोर्ड ट्रेंडिंग है लेकिन हम लोग वेट करेंगे अर्ट बहू ऊहाँ अर्ट गूज बहुत करेंगे कि यहां पर मैंने दो मिनिट का डाउनवर्ड ट्रेड ओपिन किया है यूएसडी एनो के दो सो पचास डॉलर का इंवेस्टमेंट दो मिनिट का टाइम फ्रेम देखते हैं क्या होता है कर रहा है बहुत ज्यादा यह देखिए यह मज़ा यह आपको सिखाता है कि मार्केट फिर से राजा है और हम लोग जस्ट मार्केट के हिसाब से हम लोग बिहेव कर रहे हैं एक मिनिट 29 सेकेंड का टाइम बचा हुआ है एक मिनिट का टाइम बचा हुआ है चार्ट नीचे आ रही है लेकिन मुझे यह नहीं लग रहा है कि चार्ट हम लोग को प्रॉफिट तक ले जाएगा तो अगला ट्रेट का मैं हिसाब करता हूँ यहां पर पांच मिनिट का टाइम फ्रेम देखते हैं क्या होता है 32 सेकंड बचे हुए हैं चार्ट उपर के तरफ जा रही है बाती बड़ा मुव्मेंट पांच सेकंड का टाइम बचा हुआ है और यह ट्रेड हम लोग को लॉस होगा और यह लॉस हुआ यह ट्रेड 500 डॉलर का ट्रेड था लेकिन देखते हैं कि यहां पर हम लोग कुछ शॉर्ट ड्रैगन ट्रेड ओपन कर सकते हैं कि नहीं पर मैं इसके प्रयास में लगा हुआ हूँ थोड़ा वेट करेंगे फिर भी दूसरा चार्ट थोड़े देख लेंगे यहरो जे पी वाई क्या बता रहा है जी बीपी सी एचेफ क्या बता रहा है जी बीपी सी एचेफ सरासर डाउन्वर्ड ट्रेंडिंग दिखा रहा है मुझे पांच मिनिट का एक ट्रेड मैंने उपेन किया जी बीपी सी एचेफ पे साड़े छेसो डालर का इंवेस्टमेंट देखते हैं कि जी बीपी सी एचेफ डी का जो पैराबलिक ग्राफ है उसका संकेत कितना बहतरीन है ग्राफ है बहुत बढ़िया जम्प था लेकिन जब ये नीचे जम्प कर सकता है तब उपर भी जम्प कर सकता है यह हम लोग को याद रखना है तो पर फिर भी हम लोग वेट करेंगे तीन मिनिट पचास सेकेंड का टाइम बचा हुआ है अगर हम लोग चाहे अगर हम लोग को लगता है कि नहीं ये लौज जाएगे या आपका instinks ये बोलता है किव दिस इस गों डिल्स आप यहां से इल भी कर सकते हैं लेकिन जल का जो रीती यह बहुत बढ़िया रीती नहीं आपको कभी का भार ये बचा सकता है बट यू नेव you are really supposed to make a good profit, but you just sold it. तो यह आपके उपर है, मैं कभी करता नहीं हूँ सेल, हमेसा रिकवरी पर मैं जाता हूँ कि अगर कोई ट्रेड लॉस हुआ तो उसको रिकवर करेंगे, लेकिन कोई ट्रेड सेल नहीं करेंगे. So, this is a digital option trading and this doesn't work like your every day trading when you are buying trades in stock market and leaving it for 6-7-8 months. There is a different terminology involved, there is a different techniques involved in those kind of trading and really different techniques involved in digital trading.. That is why you make more money here. That's the only reason. झाल झाल बहुत बढ़िया ट्रेड था बहुत ही बढ़िया इंडिकेशन पैराबलिक इंडिकेटर के द्वारा तो दोस्तो मैं आप लोगो फिर से यही आप दिलाना चाहता हूं कि these are the very basic steps of trading, very basic indicators, very simple. You can use them in your everyday trading. Make use of your demo account, make use of your demo balance, try to practice a lot. and remember I am always there to help you guys with few of your questions आप लोग को ये भी पता है कि मैं ट्रेडिंग सेशन करता हूं डेली डेली बहुत सारे मेसेज़ेस आते हैं बद स्टिल मैं आप लोग को हेल्प करने के लिए राजी हूं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मेरा टेलिग्राम आईडी दिया हुआ है आप लोगे सरीड ना आप सरो नहीं सेरे सथ्कीति अतरते हैं आप लोगगा जैन्याम करना समय आप लिए चाहते होर्यू आर्डाम आप लिए तो आप लिए विए विए अडी आईडी तो अपलोग को आपलोग सर्च की जी अर्वस्वाल मै आप लोग हे आन याप define सब्सक्राइब कर दोस्तों यह याद रखिये कि अगर आप ट्रेडिंग करना चाहते हो अगर आप मेरे साथ सिखना चाहते हो ट्रेड करना चाहते हो CAाहते हो अरणी अरे दोटरी करना ओर आप मेरे समने करते हो आप मेरे नाहते हो Голो आई नहुज कैसे विबसान ए नहीं के उन jogar प cubes और लृष लाद सबस्क्री सब्सक्राइ्ट and really make it possible for themselves provided they have a mentor like me. I never had a mentor but you guys are lucky. So subscribe to my channel and do not forget to hit the bell icon. I often announce a lot of lucky draws, I often announce a lot of new videos, lot of new strategies and a lot of interesting things for all of you. To make your life better, to make this world a beautiful place with happy people, happy faces, then you are in the right place, make sure you subscribe to my channel and if you are interested in trading, you know where to go, the description box. So thank you so much, really appreciate, Namaskar. So guys, thank you so much again for joining me and thank you so much for all your love and support. Take care, bye bye.